हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक कुमार स्वागत करता हूं आपका अपना ही चैनल Zenith Technical Point पे। आज हम बात करेंगे दोस्तों SSB sashastra Seema Bal के बारे में दोस्तों, इससे रिलेटेड वैकेंसी कौन सी वैकेंसी आई है इसके बारे में जानेंगे दोस्तों। तो ये वैकेंसी दोस्तों SSB constable requirement 2020 online form आ चुका है दोस्तों। यदि हम बात करें इसमें तो यह फॉर्म अभी भराना स्टार्ट नहीं हुआ है, जल्द ही ये आपको फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। जैसे कि आप देख रहे हैं इस फॉर्म को फिल करने के लिए आपके जो चार्ज हैं वो यानी कि फ़ी लगेंगे दोस्तों, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए दोस्तों सौ रुपये और एससी, एसटी, पीएच के लिए जीरो रुपये और ऑल कैटेगरीज फीमेल के लिए जीरो रुपये लगेंगे, मतलब कोई रुपये नहीं लगेंगे दोस्तों। पैसा आप जो पे करेंगे दोस्तों वो आप नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं दोस्तों। ओके फ्रेंड्स, यदि मैं बात कर लूँ इसमें एज लिमिटेड एज क्या है, तो ये मिनिमम एज होना चाहिए आपका 18 वर्ष और मैक्सिमम आपका होना चाहिए 27 ईयर। ये अलग अलग पोस्ट वाइज, ये हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग एज होना चाहिए। वो पोस्ट क्या है इसके बारे में आगे हम जानेंगे दोस्तों। तो यदि हम बात कर लें दोस्तों इसमें वेरियस पोस्ट कितने हैं, टोटल पोस्ट की संख्या 1522 पोस्ट हैं और इसमें यह जो पोस्ट है यह आपको कांस्टेबल वेरियस के लिए है, यानी कि कांस्टेबल के लिए ये सीट है दोस्तों। इसमें एलिजिबिलिटी मतलब इसमें योग्यता क्या होना चाहिए इस फॉर्म को फिल करने के लिए, तो योग्यता आपका होना चाहिए दोस्तों क्लास, देखिए class tenth high school with ITI, यानी कि दसवां पास के साथ साथ आपको आईटीआई होना चाहिए, नहीं तो दसवां पास प्लस पॉलिटेक्निक यानी कि डिप्लोमा के डिग्री होना चाहिए दोस्तों, सर्टिफिकेट होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो मैं बात कर लेता हूँ इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसके डिटेल, इससे डिटेल में जान लेते हैं दोस्तों। ओके फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुकी है दोस्तों। उससे पहले मैं एक बात आपको बता दूं, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, यदि यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और, और ये वीडियो और अच्छी लगे दोस्तों तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें दोस्तों। चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये वैकेंसी आपकी थी sashastra Seema Bal की। तो इसमें यदि बात कर लूँ दोस्तों तो ये sashastra Seema Bal government of India दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर दोस्तों। अब देखिए ये ये जो पे है दोस्तों लेवल थ्री का जॉब है दोस्तों। इसमें पर मंथ आपको जो सैलरी मिलेगी इक्कीस हज़ार सात सौ ले से लेकर के उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक पर मंथ मिलते मिल सकते हैं दोस्तों। और ये जो पे ग्रेड होने दोस्तों ये सेवन्थ पे पे है दोस्तों।
और मैं इसमें बात कर लूँ दोस्तों कैटेगरी के लिए तो कौन-कौन से पोस्ट हैं, कितने सीट हैं उसमें दोस्तों। तो आप देखिए यहाँ कांस्टेबल ड्राइवर फॉर मेल, यानी कि जो भी ड्राइवर के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं वो सिर्फ मेल कैटेगरी ही भर सकते हैं, फीमेल is not, मतलब फीमेल जो रहेंगे वो ड्राइवर के लिए नहीं भर सकते हैं दोस्तों। इसमें जो ड्राइवर के लिए सीट है वो आप देख ही रहे हैं। मैं आपको बता दूं जनरल के लिए 148, ई डब्ल्यू एस के लिए 36 और ओ बी सी के लिए 114, एस सी के लिए 245, एस टी के लिए 31, यानी कि टोटल पोस्ट की संख्या 534 है कांस्टेबल ड्राइवर के लिए। और आगे बात करूं दोस्तों कांस्टेबल लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए, तो इसमें मेल और फीमेल दोनों भर सकते हैं, जिसमें दोस्तों यदि सिर्फ लिखा रहे ओनली फॉर मेल या ओनली फॉर फीमेल, सिर्फ वो फीमेल वाले भरेंगे। जैसे कि आप 4 नंबर में देख सकते हैं दोस्तों कांस्टेबल फॉर आर्या, इसमें सिर्फ फीमेल, ओनली फॉर फीमेल भर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, इसी तरह आप देख सकते हैं यदि आप आईटीआई किए हैं तो देखिए आप दोस्तों पाँच नंबर पाँच से यहाँ से स्टार्ट हो जाता है दोस्तों आईटीआई के लिए। तो जैसे आप कारपेंटर्स किए हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया है दोस्तों। तो आप carpenter, plumber, painter, tailor, cobbler, grinder, cook, man, man female दोनों दोस्तों, वॉशमैन, मैन फीमेल दोनों इसमें भी है। ओके फ्रेंड्स, वाटर कैनर, मतलब इस तरह से पोस्ट आप देख सकते हैं दोस्तों। और सभी के लिए एज क्या होना चाहिए, सबसे बात आता है कि किसके लिए एज कितना होना चाहिए। चलिए दोस्तों इस पर हम बात करते हैं। जैसे कि आप बात कर लें दोस्तों कांस्टेबल ड्राइवर के लिए, ये जो फिर जो कि सिर्फ ओनली मेल के लिए है, इसमें 21 टू 27 होना चाहिए दोस्तों। और बात कर लूँ इसमें क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों क्वालिफिकेशन मैट्रिक पास होना चाहिए कोई भी बोर्ड से, और, और आपको ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। देखिए यहाँ लिखा हुआ है दोस्तों सेकंड में must possess by heavy vehicle driving licence. Okay friends, यदि मैं बात कर लूँ कांस्टेबल लेबोरेटरी असिस्टेंट की, तो इसमें एज होना चाहिए 18 से 25 वर्ष। फर्स्ट में देख सकते हैं दोस्तों मैट्रिकुलेशन विथ साइंस, जो कि आपका सभी स्टूडेंटों को मैट्रिकुलेशन विथ साइंस ही रहता है, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। प्लस में इसमें सर्टिफिकेट होना चाहिए आपको लेबोरेटरी असिस्टेंट्स का, जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अब आगे बात करते हैं दोस्तों कांस्टेबल वॉलेंटियर के दोस्तों, इसमें भी आपको होना चाहिए साइंस से आपका टेंथ ज़रूर होना चाहिए दोस्तों, जो कि सभी बच्चों को रहता है, इसमें भी कोई नॉर्मल सी बात है दोस्तों। अब मैं आगे बात करूं, इसी तरह आप देख सकते हैं, खुद से पढ़ सकते हैं दोस्तों। मैं एक बार रोल कर दे रहा हूं, आप जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं वो अलग-अलग, जैसे कुकमैन में जाना है तो वो अपना रोक के वीडियो आप पढ़ सकते हैं, या और ये नोटिफिकेशन मैं डिस्क्रिप्शन में डाउन दे दूंगा दोस्तों, आप वहां से भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और सबसे एक और बड़ी बात है दोस्तों, रिमोट एरिया दोस्तों, रिमोट एरिया में यदि आप असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, जम्मू कश्मीर ये सबसे रिलेटेड है दोस्तों, तो आपको सैंतीस day due to public employ in the demarcation area दोस्तों। चलिए दोस्तों आगे मैं बात करता हूँ। यदि आप फ़ी के बारे में बात कर लेता हूँ, यदि आप general, E W S, O B C category से रिलेटेड करते हैं तो आपको सौ रुपये फ़ी देने पड़ेंगे और S C, S T, ex serviceman, female, male, इसके लिए दोस्तों आपको नो फी लगेंगे दोस्तों। ये आप जैसा देख रहे हैं दोस्तों, ये आपको वैकेंसी अट्ठाईस सात दो हज़ार बीस को ये साइन हुए हैं, इस पे दोस्तों हस्ताक्षर हुए हैं। इस फॉर्म को फिल करने के लिए दोस्तों आप डब्लू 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 इसका साइट है दोस्तों W W W dot S S B R E C T T dot G O V dot in पे आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं दोस्तों। ओके फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूं दोस्तों। यदि ये वीडियो अच्छे लगे तो आप लाइक ज़रूर कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।